So hello guys, welcome back to Traidev. So यार हमारी React JS की सीरीज़ में हम दो लेक्चर कंप्लीट कर चुके थे, जिसमें हमने फर्स्ट में देखा था what is React JS, complete introduction, setup, how to setup the things. And second lecture में हमने देखा था कि हम कैसे अपना React ऐप बना सकते हैं in the Visual Studio Code and हमारा folder structure and code structure. तो प्लीज़ अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो उसको देख के आओ, then हम तीसरा स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, इस वीडियो में हम देखेंगे what is JSX and Babel. JSX के, because JSX आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है क्योंकि सारा कोड हम JSX के अंदर ही लिखेंगे। JavaScript Extension भी बोल सकते हो एंड JavaScript XML भी बोल सकते हो। Okay, because JSX, X stand for XML। तो हम उसे कैसे यूज़ करते हैं अपने React के अंदर, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए हमारा लास्ट प्रोजेक्ट क्या था, जिसमें हमने index dot J S create कर रखा है एंड यहाँ पे एक हेलो कंपोनेंट क्रिएट कर रखा है। सो गाइस चलिए पहले अपने ऐप को रन कर लेते हैं, N P M run start. Okay, so ये हमारा ऐप स्टार्टेड है, आप देख सकते हो हेलो सब्सक्राइबर्स हमारा last project. So guys what is J S X? J S X एक शॉर्ट, हमें फुल फॉर्म पता चल गई, JavaScript code Extension है, ठीक है। तो चलिए इसके डॉक्यूमेंटेशन में चलते हैं। यहाँ मैंने इसको ओपन करके रखा है। ओके, सो आप देख सकते हैं ये डॉक्यूमेंटेशन है JSX की। JSX is a syntax extension of JavaScript that lets your write H T M L like markup inside a JavaScript file. इतना समझ लेते हैं कि यार हमें ना क्या करना है सिंपल, जैसे आप इसमें ऐप डॉट जे एस को देख सकते हो, इसमें क्या नहीं है, इसमें सी एस एस भी है, सी एस एस आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। फंक्शन भी है जो कि JavaScript का है एंड एच टी एम एल भी है। सो JSX आपको प्रोवाइड करता है फंक्शनैलिटी जिसके थ्रू आप सिंगल फाइल में JavaScript, X M L, sorry JavaScript, H T M L and C S S तीनों लिख सको। अगर आपको कुछ भी JavaScript इसके अंदर लिखनी है ना, तो आप दो कर्ली ब्रेसेस लगा के ईजिली लिख सकते हो। कोई वेरिएबल कॉल करना है, कोई फंक्शन लिखना है, कोई फंक्शन कॉल करना है, या फिर आपको टर्नरी ऑपरेटर यूज़ करना है, if else use करना है, तो ईजिली कर सकते हो with the help of J S X. Okay, and और देख लेते हैं थोड़ा सा क्या है। सो, देखो इसमें सिंपल पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन समझ लेते हैं। ये एच टी एम एल है, ये JavaScript है, ये JavaScript के फंक्शन से ये एच टी एम एल है। सो आप with the help of J S X आप इनको सेम एक ही फाइल के अंदर लिख सकते हो। आप देख सकते हो side bar is logged in please welcome else form. Okay, ये लॉगिन की छोटी सी फंक्शनलिटी दिखाई है इसके अंदर। So converting H T M L to J S X is a easy thing, ठीक है। <clears throat> ओके, सो आप इस डॉक्यूमेंटेशन को भी रीड कर सकते हैं कम्प्लीटली कि what is happening, क्या हो रहा है, कैसे काम कर रहा है, ठीक है। बेसिक मतलब यही है कि आप JavaScript की सिंगल फाइल के अंदर H T M L, C S S and JavaScript add कर सकते हो। सो गाइस चलो कुछ एक्सपेरिमेंट करते हैं JSX के साथ, JSX एग्जैक्टली कैसे काम करता है, ठीक है। तो ये हमारा हेलो कंपोनेंट है, ठीक है। तो हम यहाँ देख सकते हैं, मैं यहाँ पे एक कंपोनेंट कॉल करता, कर सकता हूँ, यहाँ पे एक वेरिएबल कॉल कर सकता हूँ, let h equal to hundred. Okay, and अब मुझे JavaScript का वेरिएबल कॉल करना है अपनी एच टी एम एल के अंदर। तो पहले आप क्या करते थे कि एक पूरा स्क्रिप्ट बनाते थे, document dot get element. Suppose अगर मुझे ये एच वन लेना है तो मैं यहाँ पे क्या करता था कि Var tag S tag equal to document dot get element by I D and यहाँ पे फिर मुझे वो I D define करनी पड़ती थी जो मुझे यहाँ पे पास करनी है, कोई भी वैल्यू अपेंड करने के लिए। बट अब कितना ईजी है, मुझे आईडी की नीड नहीं है एंड मैं सिंपल यहाँ पे ही अपने वेरिएबल को कॉल कर सकता हूँ with the help of JSX, ठीक है। तो एक बार चेक करते हैं आउटपुट में आया कि नहीं आया। बुल्सआई, देखो ये आ गया हंड्रेड हेलो सब्सक्राइबर्स, ठीक है। वैसे हंड्रेड काफ़ी कम है सब्सक्राइबर, आप यार कम से कम आ, हाँ बस इतने करवा दो, ठीक है, इतने सब्सक्राइबर ऐड करवा दो, ज़्यादा कुछ नहीं है, ठीक है। <laughs> सो, आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे सिंपल एक वेरिएबल बनाया एंड उसको कॉल कर लिया, ठीक है। तो अब यहाँ पे else condition, if condition. So guys एक काम करते हैं, इसके अंदर एक फंक्शन कॉल करके देखते हैं इन दिस टैग. हम टैग के अंदर एक फंक्शन कॉल करते हैं, तो हम यूज़ करेंगे यहाँ पे एरो फंक्शन। तो यार जावास्क्रिप्ट का नई जो अपडेट आई है उसमें एरो फंक्शन बहुत ही ईजीली एक्सप्लेन है, तो वो मैं एक वीडियो का लिंक दे दूंगा, तो आप उसमें देख सकते हैं। करना क्या है, लेट अलर्ट कॉल कर लेते हैं, अलर्ट वन, ओके, या अलर्ट वन की जगह प्रिंट करा लेते हैं कुछ, ठीक है, प्रिंट समथिंग, ठीक है। एंड इसके बाद यहाँ पे हम एरो फंक्शन यूज़ करेंगे एंड यहाँ पे हम रिटर्न कर देंगे जो भी हमें यहाँ पे प्रिंट कराना है, सिंपल, जो भी हम जावास्क्रिप्ट में पहले यूज़ करते थे। हेलो सब्सक्राइबर्स है तो यहाँ पे हम कर सकते हैं डियर या फिर एग्जाम्पल, कुछ भी लिख लो यार, ठीक है, सेमी कॉलन से बंद एंड यहाँ पे प्रिंट समथिंग। तो यहाँ पे हम वेरिएबल कॉल करने के बजाय पैरेंथेसिस के साथ अपना फंक्शन कॉल्स कर सकते हैं। कोई एरर नहीं आया तो चेक कर लेते हैं एक बार। तो आप देख सकते हो एग्जाम्पल हेलो सब्सक्राइबर। बहुत ही ईजी है, आप JSX के through H T M L, C S S, JavaScript को एक सिंपल जे एस फाइल के अंदर लिख सकते हो। यही react में सबसे ज़्यादा बेटर ऑप्शन आया है JSX के साथ। सो आई थिंक गाइज आपको JSX समझ में आ गया होगा कि JSX कैसे काम करता है and exactly JSX work कैसे कर रहा है React JS के अंदर। ओके, सो यार थोड़ा सा babel भी समझ लेते हैं, babel क्या होता है। So Babel is a JavaScript compiler जो कि आपके नए कोड को, जो E S six, E S seven में कोड आया है, उसको ब्राउज़र कंपेटेबल बनाता है एंड आप एडवांस कोड लिख सकते हो with the help of Babel. And Babel में आप एडवांस कोड लिखो या आप अपना कोड एडवांस लिखो फाइल के अंदर एंड वो उस कोड को कंपाइल करके चेंज कर देगा ब्राउज़र कंपेटेबिलिटी के लिए, ठीक है। जैसे होता है ना, हम प्रोग्रामिंग सीखते हैं बड़ी लैंग्वेजेस में, तो वो क्या करता है, पहले लैंग्वेज को कंपाइल करता है, सिस्टमेटिक बनाता है कि सिस्टम में वो रन हो जाए, ठीक है, एंड then उस प्रोजेक्ट को रन करते हैं। एंड हमें क्या लगता है कि जो हमने कोड लिखा है वही रन हुआ है। सो, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में। नेक्स्ट लेसन में हम प्रोजेक्ट स्टार्ट करने वाले हैं कि हम कैसे कोई भी फाइल को कस्टमाइज़ करके अपने लिए कोई भी वेबसाइट या कोई भी वेब ऐप बना सकते हैं। ओके, तो स्टे ट्यून विद Traidev। और अगर आपने अभी तक लेसन नहीं देखे हैं तो प्लीज़ यार पुराने लेसन देखो, क्योंकि आगे नहीं समझ पाओगे बिकॉज हम बाय डिटेल सारी चीज़ों को समझ रहे हैं। ओके, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में। सी you guys.